स्वागत है बेटा सभी बच्चों का हमारे 30 डेज चैलेंज में, जिसमें हम लोग pyq question को सॉल्व कर रहे हैं बेटा। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने डे 1 में देखा था काइनेमेटिक्स के क्वेश्चन को देखा था। आज हम लोग nlm के क्वेश्चंस को देखेंगे। लास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो आपको इस वीडियो को अंत तक देखना है और formula जितना भी है बेटा उसको दिमाग में रखना है। तो I hope कि आप लोग इस वीडियो को देखोगे और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे आने वाले वीडियोज़ के लिए, ठीक है ना। लेते हैं बेटा सबसे पहला सवाल। सवाल कहता है बेटा the potential energy of a long spring when stretch by 2 centimetre is U, यानी पोटेंशियल एनर्जी जब 2 सेंटीमीटर खिंच जाता है स्प्रिंग तो पोटेंशियल एनर्जी कितना है बेटा U. If the spring is stretch by 8 centimetre the potential energy stored will be, यानी जब उस स्प्रिंग को 8 सेंटीमीटर और उसमें एक्सटेंशन करते हैं तो पोटेंशियल एनर्जी बताओ कितना होगा। तो आसान क्वेश्चन है बेटा। तो पोटेंशियल एनर्जी का formula क्या होता है बेटा स्प्रिंग का? पोटेंशियल एनर्जी का जो formula होता है स्प्रिंग का वो होता है half of K into X square, half of K into X square. अगर हम बात करें बेटा पोटेंशियल एनर्जी को किससे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा, यू से। ऑलराइट, तो अब बताओ हमारे पास हाफ आ गया और के हमारा क्या होता है बेटा स्प्रिंग कांस्टेंट। लेट को भी स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट कितना मान लें बेटा, के मान लें। इसको कितना स्ट्रेच किया गया बेटा 2 सेंटीमीटर को, तो इसको क्या लिखेंगे बेटा 2 का स्क्वायर। तो ये कितना आ जाएगा बेटा 2 के, इसका मतलब यू जो होगा वो 2 के बराबर होगा। अगर पोटेंशियल एनर्जी निकालना है बेटा यानी यू डैश निकालना है, यू डैश का मतलब हो गया बेटा नया पोटेंशियल एनर्जी, कब, जब आपका स्ट्रेच कितना हो जाए बेटा 8 सेंटीमीटर हो जाए। तो यहाँ पे क्या करेंगे हाफ के, अब x की जगह क्या लेंगे बेटा 8 सेंटीमीटर लेंगे, यानी 8 का क्या करेंगे बेटा होल स्क्वायर कर देंगे। 8 का क्या करेंगे होल स्क्वायर कर देंगे, तो यहाँ क्या आ जाएगा हाफ ऑफ के इंटू सिक्सटी फोर, ये कितना आ जाएगा बेटा 32 के आ जाएगा। क्या मैं 32 को ऐसा लिख सकता हूँ क्या 16 इंटू टू के, 16 इंटू टू के। अब बताओ 2 के जो है बेटा वो किसके बराबर है, अभी 2 के किसके बराबर है, 2 के यहाँ पे आ यू के बराबर है। तो बताओ 2 के को हम लोग क्या लिख देंगे 16 इंटू यू। तो बताओ पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा 16 यू। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारे पास, calculate the maximum acceleration of the moving car so that the body lying on the floor of the car remains stationary. The coefficient of static friction between the body and the floor is one point zero point one five और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो वैल्यू लेना है वो 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेना है। तो बेटा यहाँ देखेंगे हम लोग कि मान लेते हैं फॉर एग्जांपल ये हमारे पास कोई, कोई हमारे पास ये फॉर एग्जांपल कोई कार है, ठीक है ना। इसको, इसका हमको मैक्सिमम एक्सेलरेशन निकालना है, यानी मैक्सिमम एक्सेलरेशन निकालना है। और यहाँ पे एक ब्लॉक रखा हुआ है, क्या रखा हुआ बेटा, यहाँ पे एक आपके पास ब्लॉक रखा हुआ है। ऑलराइट, अब ध्यान देना बेटा, इसका जो कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन है वो 0.15 है। तो बताओ इस ब्लॉक पे ये मैक्सिमम, इस ब्लॉक पे ये मैक्सिमम कितना, मैक्सिमम कितना एफ मैक्स, एफ मैक्स कितना लगा सकता है, यानी इसका जो मैक्सिमम लिमिट है बेटा वो कितना है। एफ मैक्स की अगर बात करें बेटा, एफ मैक्सिमम यानी फ्रिक्शन फोर्स मैक्सिमम कितना लगा सकता है, लिमिट इसका क्या है, तो हम लोग क्या लिखेंगे बेटा, म्यू एन। अगर मान लेते हैं इस बॉ-, इस बॉडी को स्टेशनरी रहना है तो बताओ कि जो हमारा एक्सटर्नल फोर्स होना चाहिए, जो हमारा एक्सटर्नल फोर्स होना चाहिए, ठीक है ना, लेट सपोज इस, अ, ब्लॉक का मास कितना बेटा, एम, तो इसका मतलब एक्सटर्नल फोर्स कितना हो जाएगा बेटा, एम ए। यानी अगर इस ब्लॉक को स्टेशनरी रहना है तो एफ मैक्स जो होगा बेटा, एफ मैक्स जो होगा वो एम ए के बराबर होगा। क्या होगा बेटा, एम ए के बराबर होगा। और यहाँ पे हम लोग फ्रिक्शन मैक्सिमम का वैल्यू कितना होता है, म्यू इंटू एन, ठीक है ना, और म्यू और एन का वैल्यू क्या होगा बेटा, एम इंटू जी होगा, क्योंकि अगर हम एफ बी डी बनाएं किसका बेटा, इस ब्लॉक का, तो हमारे पास नीचे क्या लगेगा बेटा, एक एम जी लगेगा और ऊपर में क्या लगेगा, फ्लोर के द्वारा एक नॉर्मल लगेगा। तो हम कह सकते हैं कि N equal to M G, M N equals to M G, तो एन का वैल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा, एन का वैल्यू हो जाएगा म्यू एम जी, यानी मैक्सिमम फ्रिक्शन फोर्स कितना आ गया बेटा, म्यू एम जी। क्या ये फ्रिक्शन फोर्स किसके बराबर होगा, मास इंटू एक्सेलरेशन के बराबर होगा। तो हम लोग क्या लिखेंगे, एफ मैक्स को mu M G is equal to mass into maximum acceleration. ये हमारा मैक्सिमम एक्सेलरेशन है क्योंकि अपना फ्रिक्शन जो है बेटा वो मैक्सिमम लिमिट तक लग रहा है, है ना। तो मैक्सिमम कितना एक्सेलरेशन हो जाए ताकि बॉडी क्या रहे बेटा, स्टेशनरी पे, ठीक है ना। तो यहाँ से एम और एम क्या हो जाएगा, <clears throat> यहाँ पे एम और एम क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है ना। तो ए मैक्स जो आया हमारे पास, ए मैक्स कितना आया बेटा, म्यू इंटू जी, और म्यू का वैल्यू कितना है, zero point one five into acceleration due to gravity का वैल्यू कितना है, 10, तो ये आ जाएगा बेटा 1.5, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, a football player is moving southward and suddenly turns its eastward with the same speed to avoid an opponent, the force that acts on the player while turning. मतलब कि कितने फोर्स, अ, लग रहा है, किस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है वाइल टर्निंग। तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे बेटा, हम लोग जानते हैं कि डायरेक्शंस क्या होते हैं बेटा फिजिक्स में। तो ये हमारे पास कुछ डायरेक्शंस के कुछ नियम हैं, इसको हम लोग बोलेंगे बेटा ईस्ट, इसको बोलेंगे वेस्ट, इसको बोलेंगे नॉर्थ, इसको बोलेंगे बेटा साउथ। तो पहला फुटबॉल प्लेयर किधर जा रहा है बेटा, साउथवर्ड जा रहा है, तो हम उसका डायरेक्शन किधर बना देंगे बेटा, इधर बना देंगे। लेट सपोज हमने इसका डायरेक्शन किधर बना लिया, साउथवर्ड बना लिया कुछ इस डायरेक्शन में। लेट सपोज ये कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी से जा रहा होगा, कुछ ना कुछ इनिशियल वेलोसिटी से जा रहा होगा, and then suddenly turns eastward, मतलब अचानक फिर वो किधर मुड़ गया, ईस्टवर्ड मुड़ गया, यानी ये डायरेक्शन हो गया इसका। इसका मतलब ये हमारा ये क्या हो गया, फाइनल वेलोसिटी हो गया, है ना। इनिशियल वेलोसिटी किस डायरेक्शन में था बेटा, अलोंग साउथवर्ड। अब अचानक टर्न लेके वो किधर चला गया, साउथ में चला गया, सॉरी ईस्ट में चला गया। किधर चला गया बेटा, ईस्ट में चला गया, और उसका फाइनल वेलोसिटी कुछ इस तरह से हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब बताना है कि फोर्स क्या लग रहा है उस पर वाइल टर्निंग। तो हम लोग जानते हैं फोर्स जो होगा बेटा वो क्या होगा, mass into delta V upon delta T. हम लोग जानते हैं मास इंटू एक्सेलेरेशन, और एक्सेलेरेशन को D V upon D T लिख सकते हैं, बिल्कुल करेक्ट।
ठीक है ना। तो इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं, mass into V final minus V initial upon of delta T. बोलो हाँ यानी। अब बेटा देखना यहाँ ध्यान से, फोर्स का वही डायरेक्शन होगा जो कि हमारा चेंज इन वेलोसिटी का होगा, जो हमारा चेंज इन वेलोसिटी को होगा। याद रखना बेटा, जो चेंज इन वेलोसिटी का होगा, करेक्ट है क्या। अब देखो यहाँ मास तो हमारे पास क्या है बेटा, mass is a scalar quantity और टाइम भी हमारे पास स्केलर क्वांटिटी है, तो इसका मतलब जो चेंज इन वेलोसिटी का डायरेक्शन होगा वही हमारा फोर्स का डायरेक्शन होगा। तो चेंज इन वेलोसिटी को कैसे निकालेंगे, ध्यान से सुनना। फाइनल वेलोसिटी वेक्टर हमारे पास कौन सा है बेटा, this is our final velocity vector, this is our final velocity vector. अब यहाँ क्या है बेटा, minus of initial velocity vector. अगर हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी वेक्टर ये है तो minus of initial velocity vector किधर होगा, जस्ट इसके अपोजिट डायरेक्शन में। बोलो हाँ यानी ये हो जाएगा हमारा minus of initial velocity vector, है ना। तो अब बताओ इन दोनों का रिजल्टेंट किधर आ रहा है बेटा, इन दोनों का रिजल्टेंट किधर आ रहा है, इन दोनों का रिजल्टेंट कुछ इधर आ रहा है। तो बताओ ये जो डायरेक्शन है, ये जो डायरेक्शन है बेटा चेंज इन वेलोसिटी का, ये जो डायरेक्शन है बेटा चेंज इन वेलोसिटी का, वो किधर आया बेटा, वो आ जाएगा आपका नॉर्थ ईस्ट। क्या आ जाएगा बेटा, नॉर्थ ईस्ट आ जाएगा, करेक्ट है क्या। तो इसका मतलब अलोंग नॉर्थ ईस्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, an electric lift with a maximum load of 2000 kg, lift plus passenger दोनों का वेट कितना है बेटा 2000 kg, is moving up with a constant velocity 1.5 metre per second. The frictional force opposing this motion is 3000 newton. The minimum power delivered by the motor to lift the lift in watts. तो और जी का वैल्यू कितना लेना है बेटा, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर लेना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे एक छोटा सा डायग्राम बनाएंगे लिफ्ट का। क्या कह रहा है बेटा, एक हमारे पास कोई लिफ्ट है इस तरह से, करेक्ट है क्या। इसका जो मास है बेटा विथ पैसेंजर कितना है बेटा, 2000 केजी, कितना है 2000 केजी, ठीक है ना। और ये किस स्पीड से ऊपर जा रहा है, 1.5 मीटर पर सेकंड से कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है, ठीक है ना। अब बोल रहा है क्या कि यहाँ पे कि the frictional force opposing this motion, मतलब अगर ये ऊपर जा रहा है बेटा तो एक्चुअली जो लिफ्ट जाता है ना वो किसी भी चैनल से चैनल होके जाता है कुछ इस तरह से, करेक्ट है क्या। इसी चैनल के थ्रू वो क्या करता है, क्लाइंब अप होता है, ठीक है ना। मान लेते हैं ये फ्रिक्शन फोर्स जो है बेटा अगर ये ऊपर जाएगा तो यहाँ पे इस लिफ्ट को फ्रिक्शन फोर्स किधर मिलेगा बेटा, ऑब्वियस सी बात है फ्रिक्शन फोर्स किधर मिलेगा, नीचे मिलेगा। कितना मिलेगा बेटा, और दे रखा है बेटा 3000 Newton, यानी फ्रिक्शन फोर्स को कितना मिल रहा है, अपोजिंग फ्रिक्शन फोर्स कितना है बेटा 3000 Newton, यानी मोशन को जो अपोज कर रहा है फ्रिक्शन फोर्स, तो मोशन को, मोशन तो ऊपर हो रहा है बेटा, उसको अपोज कर रहा है तो इसका मतलब फोर्स किधर लगेगा, नीचे लगेगा 3000 Newton. और साथ ही साथ इसका जो वेट है उसके कारण जो फोर्स लग रहा है बेटा वो कितना लग रहा है, 20,000 Newton, क्योंकि मास इंटू यहाँ से ग्रेविटी करेंगे, मास इंटू ग्रेविटी करेंगे तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा 2000 तो मास हो गया, एक्सेलरेशन टू ग्रेविटी कितना हो गया टेन मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो यहाँ से आ जाएगा बेटा 20,000 Newton जो लगेगा उसके वजन की वजह से लगेगा, और साथ ही साथ फ्रिक्शन के वजह से जो मोशन को अपोज कर रहा है बेटा वो उतना लगेगा। तो एफ नेट कितना लग रहा है नीचे, एफ नेट कितना लगेगा बेटा, क्या हम लिख सकते हैं क्या 20,000 प्लस ऑफ थ्री थाउजेंड, तो ये कितना आ जाएगा बेटा, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड आ जाएगा। कितना आ जाएगा, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड Newton आ जाएगा। अब देखो ये फोर्स क्या है बेटा, कांस्टेंट लग रहा है हमेशा, और वेलोसिटी कितना है बेटा, one point five metre per second से जा रहा है, तो पावर क्या हो जाता है, पावर हम लोग जानते हैं, पावर इज नथिंग बट क्या होता है, फोर्स इनटू वेलोसिटी। पावर क्या होता है, फोर्स इनटू वेलोसिटी। फोर्स कितना है हमारे पास, फोर्स है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड इंटू वेलोसिटी कितना है बेटा, वन पॉइंट फाइव। तो इसका जो आंसर आ जाएगा अगर इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा three four five double zero, three, three four five double zero watt, यानी जूल पर सेकंड। तो इसका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है बेटा, a ball of mass 0.15 kg is drop from a height of 10 metre, strikes the ground and rebound to the same height, the magnitude of impulse imparted to the ball is कितना होगा इंपल्स। जी का वैल्यू कितना दे रखा है बेटा, 10 metre per second square, nearly, nearly मतलब ये किसके आसपास होगा। तो आइए बेटा इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि लेट एग्जांपल कि एक बेटा हम लोग क्या बना लेंगे, कुछ इस तरह से ग्राउंड बना लेंगे। ऑलराइट, ये हमारा क्या हो गया, ग्राउंड हो गया। ग्राउंड से किस हाइट पर बॉल को फेंका जा रहा है, यानी ऊपर से नीचे बॉल को फेंका जा रहा है बेटा, कितना हाइट से, जो कि जिसका हाइट है बेटा टेन मीटर, यहाँ पे लिखा हुआ है टेन मीटर, ठीक है ना। इस हाइट से बॉल को यहाँ पे कुछ इस तरह से, ठीक है ना, यहाँ से कुछ इस तरह से फेंका जा रहा है, करेक्ट है क्या। अब देखते हैं बेटा यहाँ पे जैसे ही बॉल यहाँ पे आएगा तो इसका कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगा, यहाँ पे कुछ ना कुछ क्या होगा बेटा, इसका वेलोसिटी होगा। लेट सपोज इसका वेलोसिटी कुछ इस डायरेक्शन में होगा, क्या इसका वेलोसिटी हम टू रूट जी एच लिख सकते हैं क्या बेटा, ठीक है ना। इस समय क्या किया गया बेटा, ड्रॉप किया गया, मतलब इनिशियल स्पीड यहाँ पे क्या रहा होगा, जीरो रहा होगा। और हम लोग formula से जानते हैं कि भी फाइनल कितना होता है, रूट टू जी एच। तो इसका वैल्यू निकाल लेते हैं, रूट टू जी का वैल्यू दस, एच का वैल्यू कितना हो गया टेन। तो क्या हम इसको, क्या हम इसको टेन रूट टू लिख सकते हैं क्या बेटा, बिल्कुल करेक्ट हो गया। वी फाइनल हमारा ये हो गया, मतलब वेलोसिटी फाइनल नहीं कहेंगे बेसिकली, ये वेलोसिटी एट द क्या कहेंगे बेटा, ऐसा कह सकते हैं कि वेलोसिटी यहाँ पे जो आएगा वाइल हिटिंग द ग्राउंड वो आएगा वी इतना, करेक्ट है क्या। अब सुनना यहाँ ध्यान से, यही क्या बोल रहा है बेटा, strikes the ground and rebound to the same height, मतलब फिर से ये अपने जगह पे उतना ही हाइट पे चला जाता है। उतना ही हाइट पे जाने का क्या मतलब हुआ बेटा कि इसमें कोई भी एनर्जी वगैरह का कोई लॉस वगैरह नहीं हो रहा। तो हम कह सकते हैं क्या कि इसका मतलब ये हुआ कि जितने वेलोसिटी से आया था, जितना वेलोसिटी से आया था, टकराने के बाद उसका मैग्नीट्यूड वही रह गया, डायरेक्शन सिर्फ चेंज हो गया। अभी डायरेक्शन कैसा है बेटा, अभी डायरेक्शन कुछ इस तरह से है और टकराने के बाद डायरेक्शन क्या हो गया बेटा, ऊपर की ओर हो गया, लेकिन मैग्नीट्यूड क्या रहेगा बेटा, वही रहेगा। क्यों मैग्नीट्यूड वही रहेगा, मैग्नीट्यूड रहने का कारण है बेटा कि यहाँ पे जो इनिशियल हाइट से जो छोड़ा गया था उसको फाइनली कहाँ पहुँच रहा है, वहीं पे पहुँच रहा है, तो एनर्जी का कोई लॉस नहीं हो रहा है। तो हम कह सकते हैं यहाँ पे कि टेन रूट टू उसका क्या होगा, वेलोसिटी होगा ऊपर की डायरेक्शन में। तो अब हम लोग इम्पल्स निकालने चलते हैं बेटा। इम्पल्स पूछा है इम्पल्स, तो इम्पल्स क्या कहता है, impulse is nothing but change in momentum. क्या लिखते हैं बेटा, चेंज इन मोमेंटम। तो चेंज इन मोमेंटम कैसे लिखते हैं, mass into V final minus of V initial. Mass कितना है 0.15, वी फाइनल कितना है हमारे पास, अगर हम, अगर हम, अगर हम इसको वी इनिशियल माने बेटा और इसको क्या मान लें बेटा, वी फाइनल, ठीक है ना। वी इनिशियल का डायरेक्शन क्या है बेटा, नीचे, और वी फाइनल का डायरेक्शन क्या है बेटा, ऊपर। तो अब हम क्या लिखेंगे बेटा, ten root two minus of, चूंकि इसका डायरेक्शन नीचे है तो इसको क्या लिखेंगे, फिर से नेगेटिव लिखेंगे, टेन रूट टू। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा zero point one five ten root two minus minus plus ten root two, यही ट्वेंटी रूट टू हो जाएगा क्या, ठीक है ना। जब इसको सॉल्व करते हैं तो हम लोग क्या पाते हैं बेटा, अगर एक डेसिमल उड़ा दें यहाँ से तो ये कितना आएगा, hundred into twenty into root two, तो ये कितने टाइम्स कट जाएगा, फाइव टाइम्स, ये कट जाएगा थ्री टाइम्स, तो ये आ जाएगा three root two, three root two which is equal to four point two, which is equal to four point two. इसका मतलब आंसर कितना आएगा, सेकेंड आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट सवाल है बेटा नीट 2020 का, two bodies of mass four K G and six K G tied to a to the ends of a massless string, the string possesses passes over a pulley which is frictionless, see in the figure, यानी जो फिगर में दिखाया हुआ है, the acceleration of the system in terms of acceleration due to gravity, यानी जी के टर्म्स में आपको एक्सेलरेशन निकालना है, करेक्ट है क्या। तो अब देखो यहाँ पुली है बेटा, ये क्या है बेटा, आपके पास पुली है और पुली का जो, आ, जो स्ट्रिंग है उसको पहले मास कितना है फोर के जी और दूसरा मास कितना है बेटा सिक्स के जी। तो हमको निकालना है बेटा इसका एक्सेलरेशन। लेट सपोज हम इसका एक्सेलरेशन जो है बेटा ध्यान से समझना, यहाँ पे इस डायरेक्शन में मान लेते हैं। लेट सपोज इसका एक्सेलरेशन क्या है बेटा, इस डायरेक्शन में कितना मान लेते हैं बेटा ए, ठीक है ना। अब चूंकि यहाँ पे देखो बेटा स्ट्रिंग सेम है तो एक्सेलरेशन क्या होगा बेटा, सेम होगा। एक्सेलरेशन क्या होगा, सेम होगा। अगर ये नीचे जा रहा है तो ये सेम एक्सेलरेशन से ऊपर जा रहा होगा, और इसमें क्या लग रहा होगा बेटा, एक टेंशन लग रहा होगा, और यहाँ भी क्या लग रहा होगा बेटा, एक टेंशन लग रहा होगा। चूंकि स्ट्रिंग सेम है तो टेंशन भी सेम होगा और एक्सेलरेशन भी क्या होगा, उसका मैग्नीट्यूड सेम होगा, ठीक है ना। अब हम लोग आते हैं बेटा यहाँ पे, तो यहाँ पे एक नीचे की ओर क्या लगेगा बेटा, फोर्स लगेगा, जिसको बोलेंगे बेटा एम जी। तो एम कितना है बेटा, फोर के जी, तो यहाँ कितना लग गया बेटा, फोर जी, और यहाँ पे बेटा मास कितना है, सिक्स, तो यहाँ लग गया बेटा सिक्स जी, करेक्ट है क्या। अगर हम फोर के जी का अगर डायग्राम बनाएंगे, अगर फोर के जी का अगर हम डायग्राम बनाएंगे तो ऊपर कितना लगेगा बेटा, फोर्स टेंशन लगेगा, और नीचे कितना लगेगा, फोर इंटू जी लगेगा। और ये कितने एक्सेलरेशन से जा रहा है बेटा, ए एक्सेलरेशन से जा रहा है। तो क्या अगर हम इसका इक्वेशन अगर लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, इसका इक्वेशन इस तरह से लिख सकते हैं बेटा कि नेट फोर्स किधर है बेटा, नेट एक्सेलरेशन मेरा ऊपर की तरफ, तो नेट फोर्स किधर होगा, ऊपर की ओर। तो हम लिखेंगे इसको टी minus of four G is equal to four into A. ये this is our first equation. उसी तरह अगर हम सेकंड वाले का एफ बी डी बनाएंगे तो सेकंड वाला एफ बी डी क्या कहता है, ये हमारा कितना है बेटा, नीचे कितना फोर्स लगेगा, सिक्स जी लगेगा, ऊपर क्या लगेगा बेटा, टेंशन, और ये कितने एक्सेलरेशन से नीचे आएगा बेटा, ए, ए एक्सेलरेशन से नीचे आएगा, तो नेट फोर्स इधर लग रहा है बेटा नीचे की ओर, तो हम लिखेंगे six G minus of T is equal to six A. ये हमारा हो जाएगा दूसरा इक्वेशन। अगर देखो ध्यान से तो अगर दोनों इक्वेशन को प्लस करेंगे, अगर दोनों इक्वेशन को प्लस करेंगे तो ये टी टी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये टी और टी क्या हो जाएगा हमारा, टी और टी क्या हो जाएगा हमारा, कैंसिल आउट हो जाएगा, ये टी और टी क्या हो जाएगा हमारा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा four six G minus four G, ये कितना आ गया बेटा टू जी, ठीक है ना, और ये कितना आ जाएगा टेन ऑफ ए। तो इसको हम लोग ए बराबर कितना लिखते हैं बेटा, two G upon ten, that is G upon five. तो जी अपॉन फाइव कौन सा ऑप्शन है बेटा, जी अपॉन फाइव फोर्थ ऑप्शन है, which is correct answer. Next question है बेटा, particle is moving with the velocity v acted by a three forces shown by the vector triangle P Q R, ठीक है ना। The velocity of the particle will, यानी पार्टिकल का वेलोसिटी बताइए जब पार्टिकल पे तीन फोर्सेस इस तरह से एक्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, जैसे ट्रायंगल पी क्यू आर हमारा फोर्सेस का क्या है बेटा, डायरेक्शन है, ठीक है ना। अब देखते हो ध्यान से बेटा, यहाँ ध्यान से कि लेट सपोज इसको हम लोग क्या इतना मान ले बेटा एफ वन, इसको मान लेते हैं बेटा एफ टू, इसको मान लेते हैं हम लोग एफ थ्री, इसको हमने माना एफ टू, करेक्ट। अब देखो यहाँ ध्यान से, क्या हम पॉलीगॉन लॉ से ऐसा लिख सकते हैं क्या, F one plus of F two plus of F three equal to zero, क्योंकि इसका एरो देखो इस टाइप यहाँ पे है, इसका एरो यहाँ पर है और इसका एरो यहाँ पे है, तो इस टाइप से अगर तीनों साइड अगर एरो, एरो होता है ना, ठीक है ना, तो इसका समेशन ऑफ फोर्स कितना होता है बेटा, समेशन ऑफ फोर्स कितना होता है, समेशन ऑफ फोर्स कितना होता है हमारा जीरो हो जाता है। तो समेशन ऑफ फोर्स कितना आ गया जीरो, तो हम कह सकते हैं कि एफ नेट जो आया बेटा वो कितना आया जीरो। अगर एफ नेट जीरो आया तो एक्सलेशन कितना आया, एक्सलेशन कितना आया बेटा वो भी जीरो आया। अगर एक्सलेशन जीरो आया तो वेलोसिटी क्या हो गया बेटा, वेलोसिटी हो गया बेटा आपका कांस्टेंट, तो रिमेन्स कांस्टेंट, करेक्ट आंसर होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, a block of mass M is placed on a smooth inclined wedge ABC, inclination of theta as shown in the figure. The wedge is given to an acceleration of A towards the right. The relation between A and theta for the block remain to be stationary on the wedge. यानी इस वेज का एक्सेलरेशन आपको कितना दे रखा है बेटा, एक्सेलरेशन ए दे रखा है, ठीक है ना। अगर मान लो बेटा हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम लोग वेज के रिस्पेक्ट में चीज़ों को सॉल्व करेंगे। किसके रिस्पेक्ट में चीज़ें चीज़ों को सॉल्व करेंगे, वेज के रिस्पेक्ट में। तो अब हमारे लिए ये वेज क्या हो गया बेटा, नॉन इनर्शियल फ्रेम। अगर इसको न्यूटन्स लॉ पता है आपको कि इनर्शियल फ्रेम में वैलिड है, तो हम लोग इस ब्लॉक पे क्या लगा लेंगे बेटा, एक सीडो फोर्स लगा लेंगे। क्या लगा लेंगे, सीडो फोर्स। सीडो फोर्स कितना होगा, mass into acceleration, opposite direction में हो गया, ठीक है ना। अब इसका कोई रोल नहीं रह गया है ना। तो हम लोग क्या किए, सीडो फोर्स जो लगा लिए यहाँ पे ब्लॉक पे इस तरह से लगा लिए, ठीक है ना। अब इस ब्लॉक पे क्या लगेगा, नीचे क्या लगेगा बेटा, एक एम जी लगेगा, और ऊपर क्या लगेगा बेटा, एक आपका नॉर्मल लगेगा। क्या लगेगा आपका, एक नॉर्मल लगेगा, करेक्ट है क्या।
अब देखो यहाँ ध्यान से, इसी को मैं इधर थोड़ा सा फर्दर अगर हम यहाँ से ये करें बेटा, यहाँ से, तो आप बताओ ये एंगल वगैरह कितना होगा, आप ध्यान से बताना, ठीक है। अगर ये एंगल, ये एंगल थीटा है तो ये एंगल कितना होगा बेटा, ये एंगल आपका होगा, ये एंगल हो जाएगा आपका कितना, 90 हो जाएगा। ये एंगल कितना हो गया 90, तो ऑब्वियस सी बात ये कितना हो जाएगा बेटा 90 माइनस थीटा, ये कितना हो गया 90 माइनस थीटा हो गया, ठीक है। तो सेम वे में ये भी एंगल कितना हो जाएगा आपका, ये एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल आपका हो जाएगा बेटा थीटा, कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा। ऑलराइट, अब सुनना यहाँ ध्यान से, इस एम जी का कंपोनेंट दो कंपोनेंट कर सकते हैं, एक कंपोनेंट इधर जाएगा बेटा, एक कंपोनेंट किधर जाएगा, इधर जाएगा, इसका वैल्यू होगा बेटा M G, M G sine of theta, M G sine of theta. और दूसरा कंपोनेंट, दूसरा कंपोनेंट की अगर बात करें, दूसरे कंपोनेंट की बात करें, यानी एम ए को हम लोग क्या लिख सकते हैं बेटा, एम ए को हम लोग इसका कंपोनेंट इधर ब्रेक कर सकते हैं क्या, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में जो कंपोनेंट ब्रेक होगा वो कितना होगा, M A cos theta, M A cos of theta. अगर ये ब्लॉक स्टेशनरी रहना है, इसका मतलब ये वाला फोर्स और ये वाला फोर्स क्या होना चाहिए बेटा, बराबर होना चाहिए। यानी हम कह सकते हैं कि M A cos of theta is equal to, is equal to M G sine of theta. M से एम हो गया कैंसिल आउट, ए को क्या लिख सकते हैं बेटा, g of sine theta upon यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा, cos of theta. Sine theta upon cos theta क्या हो गया बेटा, टेन थीटा। तो जी ऑफ कितना आ गया हमारे पास, टेन ऑफ थीटा आ गया। तो एक्सलेशन कितना आया बेटा, एक्सलेशन और थीटा में relation g of tan theta. तो एक्सलेशन हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा, ठीक है ना। आई होप कि आपको सीडो फोर्स का कॉन्सेप्ट पता होगा। नेक्स्ट सवाल है बेटा, a force of 3 newton acts on a system of two block of mass 2 kg and 1 kg as shown in the figure. The contact force between the block, यानी इसके बीच में जो ये जो कॉन्टैक्ट है ना, इसके बीच में हमको क्या निकालना है बेटा, फोर्स निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ध्यान से समझते हैं चीज़ों को, ठीक है ना। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे नेट एक्सेलेरेशन निकालेंगे। क्या निकालेंगे बेटा, नेट एक्सेलेरेशन निकालेंगे। तो हमारे पास टोटल मास कितना है, 2 K G plus 1 K G, total mass कितना आया बेटा, 3 के जी। और एफ नेट हमारा जो किस डायरेक्शन में लग रहा है बेटा, राइट डायरेक्शन में लग रहा है। तो अगर हम एक्सेलेरेशन अगर निकालना चाहें तो क्या लिखेंगे बेटा, एफ अपॉन एम। फोर्स कितना लग रहा है हमारा, 3 न्यूटन। टोटल मास कितना है, 3 के जी। तो इसका एक्सेलेरेशन कितना आया बेटा, 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर आया। और एक्सेलेरेशन किधर आया बेटा, जिधर होगा हमारा फोर्स का डायरेक्शन उधर ही आएगा हमारा, जिधर होगा नेट फोर्स का डायरेक्शन उधर होगा हमारा एक्सेलेरेशन का डायरेक्शन। तो एक्सेलेरेशन का डायरेक्शन कितना किधर आ गया बेटा, राइट की तरफ आ गया, करेक्ट है क्या। और ये जो एक्सेलेरेशन आया उसका वैल्यू कितना है, 1 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अब हमको क्या करना है बेटा, कॉन्टैक्ट फोर्स निकालना है। तो जहाँ पे कॉन्टैक्ट फोर्स निकालना है वहाँ को क्या करेंगे बेटा, बॉडी को कट कर देंगे। बॉडी को क्या करेंगे, कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसका बीडी बनाएंगे। कट करने के बाद क्या करेंगे बेटा, इसका एफ बी डी बनाएंगे। लेट सपोज ये कितना 2 के जी मास को ले लिए हम, इस पर कौन कौन सा फोर्स लग रहा है बेटा, एक तो फोर्स कौन सा लग रहा है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, 3 न्यूटन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लग रहा है। और फिर मान लेते हैं कि ये 1 के जी इस पर क्या लगा रहा होगा, एक कोई भी एक नॉर्मल रिएक्शन आर लगा रहा होगा, कोई भी एक नॉर्मल रिएक्शन क्या लगा रहा होगा बेटा, आर लगा रहा होगा, करेक्ट है ना।
तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, और ये बॉडी का जो नेट एक्सेलरेशन है वो किधर है बेटा, राइट की तरफ है, यानी 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो अगर हम इक्वेशन ऑफ, अ, मोशन लिखेंगे, यानी इक्वेशन नेट फोर्स का अगर हम इक्वेशन लिखेंगे तो क्या लिखेंगे बेटा, 3 minus of R is equal to mass into acceleration, mass into acceleration. तो 3 माइनस आर, मास कितना है बेटा 2 के जी, एक्सेलेरेशन कितना है 1 के जी, तो यहाँ से आर का वैल्यू आ जाएगा 3 माइनस ऑफ 2, यानी आर का वैल्यू कितना हो गया बेटा 1 Newton हो गया। यानी जो इसका मतलब ये हुआ कि रिएक्शन फोर्स कितना लग रहा है बेटा, यानी नॉर्मल, अ, कॉन्टैक्ट फोर्स जो है वो कितना लग रहा है बेटा 1 Newton. तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा हमारे पास, 1 Newton हो जाएगा, करेक्ट है क्या।
नेक्स्ट सवाल है बेटा, a particle of mass 1 kg fired with a velocity of 50 meter per second at an angle of 60 degree from horizontal. It is acted by a viscous force of 0.2 V. During its journey, the horizontal distance traveled by it in first 10 second. पहले 10 सेकंड में कितना ये जर्नी ट्रैवल करेगा वो हमको निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे बेटा, यहाँ पे देखो ध्यान से कि हॉरिजॉन्टल से ये कितना एंगल बना रहा है, कितना एंगल बना रहा है, ये बना रहा है बेटा 60 डिग्री। कितना डिग्री बना रहा है बेटा, 60 डिग्री। और इसका स्पीड कितना है, 50 मीटर पर सेकंड। अगर हम बात करें बेटा इसका हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी का, तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितना हो जाएगा, 50 कॉस ऑफ 60, तो ये आ जाएगा बेटा 25 मीटर पर सेकंड। यानी जब यहाँ पर था ये particle, let suppose t equal to शून्य पे, तो इसका स्पीड कितना था बेटा, इसका स्पीड था 25 मीटर पर सेकेंड। तो फॉर एग्जांपल कि पार्टिकल जो है बेटा, पार्टिकल जो है बेटा कुछ 10 सेकंड में, कुछ 10 सेकंड में यहाँ पे आ गया होगा। लेट सपोज पार्टिकल कहाँ गया होगा, यहाँ पे आ गया होगा। तो 10 सेकंड में, तो आपको 10 सेकंड में यहाँ से यहाँ तक को, यहाँ से यहाँ तक का आपको डिस्टेंस निकालना है, करेक्ट है क्या। यहाँ से यहाँ तक का क्या निकालना है बेटा, डिस्टेंस निकालना है। लेट सपोज हम लोग उसको क्या मान लिया, एक्स मान लिया, ठीक है ना। अब हम लोग जानते हैं बेटा फोर्स इज इक्वल टू क्या होता है, मास इनटू एक्सेलेरेशन। अब देखो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी क्या है बेटा, एक फोर्स लग रहा है, विस्कस फोर्स। कितना लग रहा है बेटा, विस्कस फोर्स। और ये इसका जो वेरिएशन है वो 0.2 वी के साथ इसका वेरिएशन है, मतलब अलग अलग वेलोसिटी पे अलग अलग फोर्स लगेगा। यानी फोर्स यहाँ पर कांस्टेंट नहीं है, यहाँ पे फोर्स है बेटा वेरिएबल। तो हम लोग को इंटीग्रेशन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन। फोर्स कितना है, 0.2 वी, मास कितना बॉडी का, 1 के जी, ठीक है ना। और एक्सेलेरेशन मान लेते हैं बेटा कुछ ना कुछ एक्सेलेरेशन होगा। एक्सेलेरेशन जो होगा बेटा वो नेगेटिव होगा। एक्सेलेरेशन क्या होगा, एक्सेलेरेशन होगा बेटा एक्चुअल में देखो तो नेगेटिव होगा। क्यों एक नेगेटिव इसलिए होगा क्योंकि लगातार viscous force is a opposing force होता है और ये लगातार 25 मीटर पर सेकंड जो आपका वो लगातार गिरता जाएगा, यानी इसका लगातार वैल्यू कम होता जाएगा। तो एक्सेलेरेशन क्या हो गया बेटा, नेगेटिव हो गया। इसी को मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या, D V upon D T लिख सकता हूँ क्या बेटा, और यह 0.2 वी आ गया, ठीक है ना। क्या मैं इसी को D V upon V equal to 0.2 into D T लिख सकता हूँ क्या, और इंटीग्रेट कर सकता हूँ क्या दोनों तरफ। इंटीग्रेशन से यहाँ पे क्या आ जाएगा बेटा हमारे पास, एल एन
वी आ जाएगा। और लिमिट कहाँ से कहाँ तक आ जाएगा, यहाँ पे अगर हम लिमिट लगा दें बेटा, अगर हम यहाँ पे लिमिट लगा देंगे तो क्या आएगा, टी is equal to zero पर, टी is equal to zero पर स्पीड कितना था बेटा 25, और t is equal to ten second पर कितना बेटा, t is equal to ten second पे आपको हमको निकालना है स्पीड, है ना। हालांकि पहले हमको डिस्टेंस निकालना था, ठीक है ना, पहले हम लोग स्पीड निकालेंगे उसके बाद फिर डिस्टेंस निकालेंगे, ठीक है ना। 10 सेकंड में मान लेते हैं कुछ ना कुछ स्पीड रहा होगा उसका, ठीक है ना। लेट सपोज हमने क्या मान लिया, वी मान लिया, तो इसका भी लिमिट लगा देंगे 25, अपर लिमिट लग जाएगा वी, और ये 0.2 इंटू कितना आ जाएगा बेटा, 10 आ जाएगा, ठीक है ना। इंटीग्रेट, इंटीग्रेट करके पहले इंटीग्रेट कर ही देते हैं, उसके बाद फिर लिमिट लगा देते हैं, आप लोग को समझने में थोड़ी परेशानी होगी। यहाँ पे टी लग गया बेटा, ये लिमिट लगा दिए कहाँ से कहाँ तक, 0 से लेके 10 तक, तो ये कितना आ गया, ये आ जाएगा बेटा upper limit minus lower limit, तो ये आ जाएगा L N V minus of L N twenty five, और ये आ जाएगा 0.2 इंटू टेन, वो भी किसके साथ बेटा, वो भी माइनस के साथ, यहाँ माइनस छूट गया ना, ठीक है ना। यहाँ भी क्या था बेटा, माइनस यहाँ पे आएगा, है ना, यहाँ पे क्या आएगा बेटा, यहाँ भी माइनस आएगा, ठीक है ना, और यहाँ भी आपके पास क्या आएगा बेटा, एक माइनस आएगा, है ना, यहाँ भी क्या आएगा, एक माइनस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास कितना आ गया, इतना आ गया, करेक्ट। अब देखो यहाँ ध्यान से, एल एन वी का जो वैल्यू होगा, एल एन वी का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा, 25, L N of 25 minus of 2, तो इसका वैल्यू आ जाएगा आपके पास। इसको कैलकुलेट करोगे आप कैलकुलेटर से वगैरह पे, या फिर गिवन डाटा में क्वेश्चन वगैरह होता है, इसका वैल्यू आ जाएगा आपके पास one point one point one point one point two one eight. तो यहाँ से आप कह सकते हो, यहाँ से आप कह सकते हो कि जो v का वैल्यू जब आप कैलकुलेट करोगे ये आएगा 3.59 मीटर पर सेकंड, ठीक है ना। अब यहाँ से हमारे पास 10 सेकंड में वेलोसिटी आ गया, तो क्या मैं इसी इक्वेशन को, ये जो इक्वेशन है इसी इक्वेशन को मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या, acceleration is equal to minus of 0.2 v को मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या, एक्सेलरेशन को v into d v upon d x, v d v upon d x, ये भी एक्सेलरेशन का formula होता है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, minus of 0.2 v, v और v कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा डी वी और ये आ जाएगा minus zero point two into d x, और इंटीग्रेट कर देंगे। जब हमारा, अ, पार्टिकल यहाँ पर था उस समय इसका डिस्प्लेसमेंट कितना था, कितना था बेटा, 0, उसी समय इसका स्पीड कितना था बेटा, 25। जब हमारा मान लेते हैं पार्टिकल किसी भी एक्स डिस्टेंस पहुंच गया होगा तो उसका वेलोसिटी कितना है बेटा, 3.59, कितना है, 3.59। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग क्या करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे, यानी भी लिमिट लगा देंगे, ठीक है ना। और ये थ्री पॉइंट ये आ जाएगा, ये आ जाएगा कितना थ्री पॉइंट फाइव नाइन और लोअर लिमिट लग जाएगा बेटा ट्वेंटी फाइव और यहाँ से आ जाएगा आपके पास zero point two x, zero point two x, ठीक है ना। और लिमिट लग जाएगा हमारे पास कुछ इस तरह से, ठीक है ना। अब देखना यहाँ ध्यान से, ये कितना आ जाएगा, अपर लिमिट माइनस के साथ यहाँ पे लगेगा क्योंकि यहाँ पे माइनस है ना, है ना, यहाँ माइनस के साथ लग जाएगा, तो ये आ जाएगा upper limit minus lower limit, यानी three point five nine minus of twenty five और ये लग आ जाएगा, इसका लिमिट जीरो से लेके कितना है बेटा एक्स तक है, है ना। तो लेट सपोज इसको हम लोग कितना मान लिए ज़ीरो पॉइंट टू एक्स, ठीक है ना, ज़ीरो पॉइंट टू एक्स ऐसा कुछ मान लिए माइनस के साथ, है ना। जब इसको सॉल्व करोगे तो ये कितना आएगा twenty five minus three point five nine upon zero point two, तो एक्स का वैल्यू यहाँ से जब कैलकुलेट करोगे तो अप्रॉक्सीमेट ये जो आएगा इसका वैल्यू, इसका वैल्यू आ जाएगा आपको एक सौ, एक सौ, एक सौ सात, एक सौ, एक सौ, एक सौ सात पॉइंट सिक्स, ठीक है ना, के आसपास आएगा। और इसी का अप्रॉक्सीमेट वैल्यू कितना हो गया बेटा एक सौ आठ, तो एक सौ आठ जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है बेटा, string is pulled with acceleration of 2 metre per second square then the acceleration of the block, यानी इस ब्लॉक का आपको एक्सेलरेशन निकालना है, करेक्ट है क्या। तो आइए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं बेटा, कुछ टर्म्स हम लोग यहाँ समझते हैं बेटा। जैसे मान लेते हैं यहाँ पे कितना कितना एक्सेलरेशन से आ रहा है, वो नीचे 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से आ रहा है, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं कि ये किधर जा रहा है बेटा, नीचे जा रहा है। इसमें कितना होगा टेंशन, इस स्ट्रिंग में टेंशन होगा टी, इस स्ट्रिंग में भी कितना होगा टी होगा, और इस स्ट्रिंग में भी कितना होगा बेटा टी, क्योंकि स्ट्रिंग क्या है बेटा सेम है। अगर स्ट्रिंग रहेगा सेम तो टेंशन के अंदर लगेगा बेटा सेम लगेगा, ठीक है ना। अब बताओ यहाँ टी और टी, यहाँ पे टी और यहाँ पे भी टी, तो यहाँ कितना लगेगा बेटा, कितना लग जाएगा यहाँ पे टू टी। आपको पता होगा बेटा यहाँ पे कितना लगेगा टू टी। लेट सपोज अगर ये नीचे आ रहा है तो ये ऊपर जा रहा होगा, लेट सपोज हम लोग कितना मान लिए बेटा, इसको ए टू मान लिए, कितना मान लिए बेटा ए टू मान लिए, करेक्ट है क्या। और ये सपोज मान लेते हैं ये ए वन मान लेते हैं, ठीक है ना। अभी बस रिलेशन लिखते हैं, वैल्यूज बाद में पुट करेंगे, ठीक है ना। ये नीचे आ रहा है बेटा ए वन से और ये ऊपर जा रहा है बेटा ए टू से। तो हम लोग जानते हैं कि अगर एक्सेलरेशन में रिलेशन निकालना होता है तो हमेशा हमेशा क्या करते हैं बेटा, टी डॉट ए का समेशन क्या करते हैं बेटा, टी डॉट ए का समेशन क्या करते हैं, जीरो करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ टी डॉट ए का समेशन लिखना चाहें, यहाँ पे टी डॉट ए का समेशन लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे बेटा, twice of T into A two, है ना, क्योंकि ए का डायरेक्शन और टेंशन का डायरेक्शन सेम है, एक ए टू का डायरेक्शन ऊपर हो गया और टेंशन का डायरेक्शन क्या हो गया बेटा वो भी ऊपर, तो दोनों के बीच में एंगल कितना हो गया जीरो। टी डॉट ए करेंगे तो basically T dot A into cos theta होगा, और यहाँ पे कॉस थीटा क्या है बेटा जीरो, तो यहाँ पे कॉस जीरो कितना होता है वन। तो सिंपली हम लोग two T into A two लिख सकते हैं क्या। और यहाँ पर अगर हम देखें ध्यान से तो यहाँ टी डॉट ए क्या आएगा बेटा, यहाँ आ जाएगा टी डॉट ए, यानी टी का डायरेक्शन है ऊपर और ए वन का डायरेक्शन है बेटा नीचे, तो दोनों के बीच में एंगल कितना बेटा 180, तो कॉस 180 कितना होता है माइनस वन होता है। यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे टी डॉट या टी इंटू ए वन, और इसका समेशन क्या कर देना है बेटा जीरो कर देना है। तो यहाँ से टी कॉमन लेके कट जाएगा, यह आ जाएगा twice of A two is equal to A one, ठीक है ना बेटा। अब आपको क्या निकालना है बेटा, क्या निकालना है आपको ए टू निकालना है। तो ए वन का वैल्यू कितना है, ए वन का वैल्यू है आपके पास, ए वन का वैल्यू है two metre per second, A one का वैल्यू कितना है टू मीटर पर सेकंड। यहाँ से ए टू जो आया वो वन मीटर पर सेकंड स्क्वायर आ गया, कितना आया वन मीटर पर सेकंड, तो which is correct, third option is correct. Next question है बेटा, in the following diagram find the value of T two, यानी इस टी टू का वैल्यू हमको क्या करना है बेटा, फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, थोड़ा सा देखेंगे डायग्राम को अच्छे से, और यहाँ पे हम लोग मान सकते हैं बेटा क्या, ये हम लोग ऐसा मान सकते हैं क्या, हम लोग ऐसा मान सकते हैं क्या, ये दोनों, इन दोनों ब्लॉक्स को क्या मान लेंगे बेटा, सिस्टम मान लेंगे। इन दोनों ब्लॉक्स को क्या मान लेंगे, सिस्टम मान लेंगे, ठीक है ना। और सिस्टम का टोटल मास कितना हो जाएगा, टोटल मास हो जाएगा टू के जी, कितना हो जाएगा बेटा टू के जी, ठीक है ना। अभी हम लोग इस पे आते हैं बेटा, ठीक है ना। मान लेते हैं ये ब्लॉक किधर जा रहा है बेटा, नीचे जा रहा है। फॉर एग्जांपल कितना जा रहा है, किसी भी सर्टेन एक्सेलेरेशन से क्या जा रहा है, नीचे जा रहा है, करेक्ट है क्या। और जो भी, आ, स्मू-, जो भी सरफेसेस है वो क्या है बेटा, स्मूथ है, ऑलराइट। तो अगर ए से नीचे आ रहा है ये पूरा सिस्टम, तो ये भी पूरा सिस्टम किससे इधर जा रहा होगा बेटा, सेम एक्सेलेरेशन ए से जा रहा होगा, क्योंकि स्ट्रिंग क्या है बेटा, इनएक्सटेंसिबल मानते हैं हम लोग, और एक्सेलेरेशन क्या होगा, सेम होगा। जिस एक्सेलेरेशन से ये नीचे आएगा उसी एक्सेलेरेशन से ये दोनों ब्लॉक सिस्टम राइट की तरफ जाएगा, करेक्ट है क्या। यहाँ तक सिनेरियो समझ में आ गया। अब आते हैं हम लोग कैलकुलेशंस पे। तो यहाँ पे थ्री के जी पे क्या लग रहा होगा, थ्री के जी पे क्या लग रहा होगा, थ्री के जी पे एक एम जी लग रहा होगा इस डायरेक्शन में, और टेंशन टी थ्री ऊपर लग रहा होगा, और नीचे ब्लॉक ये लग रहा होगा थ्री जी आपका। नेट फोर्स नीचे है तो हम लोग लिखेंगे equation three G minus of T three is equal to क्या, is equal to three into A, क्योंकि थ्री इसका मास है और एक्सेलेरेशन इसका डाउनवर्ड है, ठीक है ना बेटा। अब आते हैं इस पे बेटा, अब ये पूरा सिस्टम के लिए हम लोग निकालेंगे, पूरा सिस्टम के लिए निकालेंगे तो क्या बताओ, पूरा सिस्टम जो है वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, पूरा सिस्टम जो है वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, पर्टिकुलर इस डायरेक्शन में जा रहा है क्या, पर्टिकुलर इस डायरेक्शन में जा रहा है, कितने एक्सेलेरेशन से जा रहा है बेटा, ए एक्सेलेरेशन से। तो हम कह सकते हैं कि T two is equal to, T two is equal to, T two is equal to mass into acceleration. Total mass कितना है सिस्टम का, दो के जी, टू इंटू ए कह सकते हैं क्या बेटा। अब ध्यान से सुनना यहाँ पे कि, यहाँ से ध्यान से सुनना बेटा, क्या एक बात बताओ यहाँ ध्यान से कि एक बात यहाँ पे ध्यान से बताओ कि ये जो हमने अभी लिखा है, ये जो, ये जो स्ट्रिंग है, ये जो स्ट्रिंग है, ये वाला स्ट्रिंग, ये वाला स्ट्रिंग और ये वाला स्ट्रिंग दोनों सेम है ना, तो इसका मतलब इसमें और इसमें टेंशन क्या होगा बेटा, सेम होगा। तो कह सकते हैं, कह सकते हैं कि कह सकते हैं, कह सकते हैं हम लोग कि टी टू और टी थ्री का वैल्यू क्या होने वाला है बेटा, सेम होने वाला है। टी टू और टी थ्री का वैल्यू क्या होने वाला है, सेम होने वाला है, ठीक है ना। तो हम क्या लिख सकते हैं बेटा, इसी को, इसी को हम लोग ऐसा लिख सकते हैं क्या, टी टू को टी थ्री के बराबर कर दें तो ये हो जाएगा हमारा टी थ्री, करेक्ट है क्या। ये क्या हो गया हमारा टी थ्री हो गया। अब इसको क्या करेंगे बेटा, प्लस करेंगे तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा। ये कितना आ जाएगा हमारे, ये आ जाएगा टोटल हमारे पास कितना आ जाएगा थ्री जी, ये आ जाएगा three G is equal to five A, ठीक है ना। तो यहाँ से एक्सेलेरेशन कितना आ गया बेटा, थ्री जी अपॉन फाइव, कितना आ गया acceleration, three G upon five. निकालना क्या है हमको, टी टू निकालना है, टी टू को हो तो टी थ्री निकालना है बेसिकली, ठीक है ना। तो हम कह सकते हैं कि T three is equal to twice of A, तो टी थ्री का जो वैल्यू आएगा टू इंटू एक्सेलेरेशन कितना आया बेटा, थ्री इंटू टेन अपॉन फाइव, ठीक है। इसको कितने से काटेंगे, दो से, तो ये कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा चार तिया बारह, यानी बारह न्यूटन कितना लगेगा बेटा इसमें टेंशन लगेगा। Option number one correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा हमारे पास, a rigid ball of mass M strikes on the rigid wall angle 60 degree and gets reflected without any loss of speed as shown in the figure below. The value of impulse imparted by the wall on the ball will be, यानी हमको निकालना है बेटा impulse. Impulse is nothing but change in momentum, ठीक है ना। इम्पल्स, इम्पल्स क्या होता है बेटा, उसका जो formula होता है, इम्पल्स का formula क्या होता है, चेंज इन मोमेंटम, यानी डेल्टा पी। कह सकते हैं क्या बेटा इसको ऐसा, V final minus of V initial. Impulse किसके द्वारा बेटा, वॉल के द्वारा। तो हम कह सकते हैं ऐसा कि चेंज इन मोमेंटम निकालना है किस डायरेक्शन में बेटा, एक्स डायरेक्शन में, ठीक है ना। चेंज इन डायरेक्शन निकालना है मोमेंटम एक्स डायरेक्शन में, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं बेटा, mass into velocity, final velocity in X direction minus of velocity initial in X direction, correct है क्या। अब देखो यहाँ ध्यान से कि ये जो पार्टिकल है आपका, ये कुछ इस डायरेक्शन में आ रहा है, तो इसका दो कंपोनेंट करेंगे बेटा, एक कंपोनेंट तो इधर चला जाएगा, ठीक है ना, एक ध्यान से देखना, एक कंपोनेंट इधर चला जाएगा और एक कंपोनेंट इसका इधर आ जाएगा। ये जो कंपोनेंट होगा हम कह सकते हैं कि ये जो इनिशियल कंपोनेंट है, मास वेलोसिटी इनिशियल, यानी v कितना है बेटा, v cos theta बोल सकते हैं क्या, v ऑफ कॉस थीटा, यानी आप, आपके पास velocity initial in x direction कितना आ गया बेटा, v ऑफ कॉस थीटा। उसी तरह आपके पास जैसे ही ये यहाँ पर टकराया और ये इस डायरेक्शन में आ गया, किस डायरेक्शन में आ गया बेटा, इस डायरेक्शन में, तो इसका जो फाइनल वेलोसिटी होगा इन एक्स डायरेक्शन वो कितना होगा बेटा, वो हो जाएगा, क्या हो जाएगा वो, V cos of theta, v cos of theta. लेकिन इसका डायरेक्शन क्या है बेटा, रिवर्स है, तो यहाँ क्या साइन लगा देंगे, नेगेटिव का। क्या लगा देंगे बेटा, नेगेटिव का साइन लगा देंगे, करेक्ट है क्या, क्योंकि ये इसका जो डायरेक्शन था वो इस डायरेक्शन में था और जो फाइनल आपका आएगा एक्स डायरेक्शन में वो उसके रिवर्स आएगा, तो यहाँ साइन क्या लगा दिए बेटा, नेगेटिव लगा दिए। अब हमको इंपल्स निकालना है बाय वॉल, तो हम लोग क्या करेंगे, इसका वैल्यू पुट करेंगे। वी फाइनल कितना है हमारे पास, minus of v cos of theta, minus of v of cos of theta, ठीक है ना। फिर माइनस क्या करेंगे, वेलोसिटी इनिशियल कितना है, v of cos of theta, ठीक है ना। ये कितना आ जाएगा, minus two, minus two m v cos of theta. Cos theta का वैल्यू कितना है बेटा, सिक्सटी, तो यहाँ रख देंगे sixty two into mass into velocity into cos sixty कितना हो गया, हाफ। ये टू टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो बचेगा तुम्हारे पास क्या बचेगा, हमारे पास क्या बचेगा, सिर्फ m इंटू we बचेगा। यानी इम्पल्स जो आया बेटा उसका जो मैग्नीट्यूड आया है वो कितना आया बेटा, मास इंटू वेलोसिटी। तो ऑप्शन में कौन सा है बेटा, mass into velocity, option number. Next सवाल है बेटा, a balloon with mass of m descending down with an acceleration of a where a is less than g, how much mass should be removed from it so that mass starts moving up with an acceleration a। यानी कितना मास उससे रिमूव कर दें ताकि वो सेम एक्सेलरेशन से ऊपर अब जाने लगे, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक बलून बनाएंगे बेटा, और बलून किधर जा रहा है बेटा, बलून जा रहा है नीचे की ओर। कितने एक्सेलरेशन से बेटा, एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से जा रहा है, और बलून का मास कितना बेटा, एम, ठीक है ना। तो इस पर एक ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे लग जाएगा एम जी। अब देखो यहाँ ध्यान से, ये तो सोचो कि ये बलून फ्री फॉल तो हो नहीं रहा है, है ना, एक कांस्टेंट एक्सेलरेशन से नीचे आ रहा है, इसका मतलब एक रेजिस्टिव फोर्स किधर लग रहा होगा बेटा, ऊपर की ओर लग रहा होगा, एक रेजिस्टिव फोर्स लग रहा होगा, ठीक है ना। अब इसका इक्वेशन लिख लेते हैं, तो क्या आएगा बेटा, M G minus of R is equal to M A, ठीक है ना। एक रेजिस्टिव फोर्स किधर लग रहा होगा बेटा, ऊपर की ओर लग रहा होगा, ताकि फ्री फॉल होने के लिए ये नहीं दे रहा है ना। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, रेजिस्टिव फोर्स को कंसीडर करते हुए हम लोग क्या किया है, कंसीडर आर कर लिया है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ ध्यान से कि ये जो बलून है, अब अब मान लेते हैं इससे कितना मास नीचे गिर गया, इससे एम डैश मास नीचे गिर गया, तो रिमेनिंग मास कितना बचा, M minus of M dash, ठीक है ना। अब भी जो हमारे पास रेजिस्टिव फोर्स है वो किधर लगेगा, ऊपर ही लगेगा। अब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो लगेगा वो लगेगा M minus M dash into क्या करेंगे बेटा, जी करेंगे। तो अब पहले इक्वेशन अगर हम, this our first equation, अगर हम दूसरा इक्वेशन लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, क्या हम इस तरह से लिख सकते हैं क्या, आर माइनस, लेकिन बॉडी जा किधर रहा है, अब ऊपर जाने लगा, किस एक्सेलरेशन से बेटा, ऊपर ए एक्सेलरेशन से जाने लगा। तो क्या हम लोग R minus M minus of M dash into G is equal to M minus of M dash into A लिख सकते हैं क्या, ठीक है ना। ये हमारा कितना हो गया बेटा, दूसरा इक्वेशन। क्या आर का वैल्यू, क्या आर का वैल्यू हम लोग यहाँ से क्या लिख पाएंगे, आर का value M G minus of M A लिख पाएंगे क्या। तो ये आर का वैल्यू हम लोग यहाँ पुट कर देते हैं, तो ये कितना आ जाएगा, M G minus of M A, ठीक है ना। अब इसको ब्रैकेट को खोल लेते हैं, ये कितना आएगा बेटा, M G M G plus of M dash G, कितना आ गया बेटा एम डैश जी। इसको भी ओपन कर लेते हैं तो ये आ जाएगा M A minus of M dash M dash A आ जाएगा, ठीक है ना। अब देखो यहाँ कुछ कुछ कट रहा है क्या, देखो यहाँ ध्यान से, एम जी ने एम जी को क्या कर दिया, मार दिया, ठीक है ना। अगर हम यहाँ से कॉमन लेना चाहें तो क्या लेंगे बेटा, ठीक है ना, तो ये एम डैश जी और ये कितना आ जाएगा बेटा M dash A is equal to minus M A इधर है उधर क्या है प्लस एम ए, ये क्या हो जाएगा ट्वाइस ऑफ एम ए हो गया। और यहाँ से एम डैश का वैल्यू जो हम क्या हुआ था बेटा नीचे गिरा था, तो वो एम डैश का वैल्यू यहाँ से आ जाएगा ट्वाइस ऑफ एम ए, ये आ जाएगा बेटा जी प्लस ऑफ ए। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, force F is acting on a particle of mass m indicated by a force time graph shown below. The change in momentum of a particle over a time interval 0 to 8 second, यानी चेंज इन मोमेंटम निकालने के लिए बोला है, तो चेंज इन मोमेंटम किस तरह से निकालेंगे बेटा, क्या हम फोर्स को इस तरह से लिख सकते हैं क्या, m into delta V upon delta time, बिल्कुल लिख सकते हैं फोर्स का मैग्नीट्यूड। क्या मैं इसको F into delta T equal to mass into delta, mass into delta भी लिख सकता हूँ क्या, और यही हमारे पास क्या हो जाता है बेटा, चेंज इन मोमेंटम बन जाता है। क्या बन जाता है, चेंज इन मोमेंटम। अब देखो यहाँ चेंज इन मोमेंटम को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, force into change in time, है ना। तो अगर हम लोग ध्यान दें बेटा तो हमारे पास एक्स एक्सिस पे क्या है, टाइम है, और वाई एक्सिस पे क्या है बेटा, फोर्स है। अगर इन दोनों का अगर हम मल्टीपल करते हैं तो क्या निकलता है बेटा, एरिया। तो फोर्स और टाइम ग्राफ का, फोर्स और टाइम ग्राफ का जो एरिया होता है वो क्या देगा बेटा, हमारा चेंज इन मोमेंटम देगा। अगर एरिया पॉजिटिव होगा तो पॉजिटिव चेंज इन मोमेंटम देगा, अगर एरिया नेगेटिव होगा तो हमारा एरिया, अ, नेगेटिव देगा, ठीक है ना। अब हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे ध्यान से, इसका हम लोग क्या निकालते हैं बेटा, एरिया निकालते हैं। एरिया कैसे निकलेगा इस ट्रायंगल का, half into base into height, half into base कितना है बेटा 2, हाइट कितना है बेटा 6, तो इसका आंसर आएगा बेटा 6। अब इसका एरिया निकालते हैं, इसका एरिया कैसे निकलेगा, ये रेक्टेंगल है, ठीक है ना, तो रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है, लेंथ टू ब्रेथ, लेंथ कितना है बेटा यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक कितना लेंथ है, यहाँ से यहाँ तक है 2, और हाइट कितना है इसका माइनस ऑफ 3, तो ये कितना आ गया बेटा माइनस ऑफ 6 आ गया। अब इसका एरिया निकालते हैं, इसका एरिया कितना आएगा, यहाँ से यहाँ तक 4 आएगा और यहाँ से यहाँ तक कितना आएगा बेटा 3 आएगा। ये हाइट कितना है यहाँ से यहाँ तक, ये कितना है 3 है, ठीक है ना, ये 3 है, तो ये आ जाएगा बेटा 12, ठीक है ना। तो नेट बताइए, नेट एरिया कितना आया हमारे पास, ये 6 और माइनस सिक्स तो कट जाएगा, तो नेट आया कितना बेटा 12। तो इसका मतलब जो नेट एरिया आया वही हमारा नेट क्या होगा बेटा, चेंज इन मोमेंटम होगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, थर्ड होगा।